Hello friends, welcome to my channel. Friends, ये देखिए, ये मैंने कुछ दिन पहले यूफोर्बिया मिली पे वीडियो बनाया था। देखिए जो बर्ड्स नहीं खिली हुई थी उसमें किस तरह का कलर आया हुआ है और ये भी मैं बंच बड़ा हो गया है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको roseplant के बारे में बताऊंगी कि roseplant को किस तरह से अक्टूबर नवंबर में फर्टिलाइज़ करना होता है ताकि हम विंटर में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग ले पाए उससे। roseplant सबका फेवरेट होता है और विंटर में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है।
ये मेरा हिबिस्कस का प्लांट और बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्यारी सी बर्ड्स आई हुई हैं, इसमें काफ़ी सारी कलियां हैं। तो ये है मेरे roseplant और फोर पॉट है मेरे पास, फोर प्लांट है rose के। और अभी इनकी सबकी हालत ख़राब है। मैं आपके साथ ही पूरा शेयर करूंगी कि किस तरह से मुझे इसे, इन्हें ट्रीट करना है, ठीक करना है और क्यों इनकी हालत ख़राब है। ये मैं, अगर आपने मेरे पिछले कुछ वीडियोस देखे होंगे तो मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इसके बारे में। ये देखिए कितनी सारी लीव्स इसकी येलो हो रखी है।
तो फ्रेंड्स, आप कहेंगे कि मेरे rose पे एक भी फ्लावर नहीं है, तो मैं आपको बता दूं कि पिछले काफ़ी टाइम से मैं इन पे कोई भी फ्लावर नहीं ले रही हूं, इसलिए ताकि मैं इनमें विंटर में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग ले सकूं, फ्लावर्स का साइज़ अच्छा हो। और काफ़ी बर्ड्स आई थी, दस से बारह बर्ड्स मैंने दो प्लांट्स की हटा दी, उन्हें डीबडिंग कर दी उनकी। ऐसे किया जाता है ताकि हम विंटर में rose को अच्छे से रेडी कर सकें फ्लावरिंग के लिए। ये मेरा कटिंग से लगाया हुआ प्लांट है ये, और ये इसी रेनी सीज़न में मैंने लगाया था, दो कटिंग लगाई थी, दोनों सक्सेस हो गई हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, मैं जितनी भी येलो लीव्स हैं प्लांट पे उन्हें हटा लूँगी। इस तरह से हमें सारी येलो लीव्स हटा लेनी है और मैं आपको थोड़ा-थोड़ा करके दिखाऊंगी, क्योंकि अगर मैं पूरा आपके साथ शेयर करूंगी तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो पहले मैं येलो लीव्स हटा लेती हूँ।
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my inner.
Street. I would like to go.
तो फ्रेंड्स येलो लीव्स और पतली पतली ब्रांचेस हटाने के बाद हमें इसकी सारी वीड्स हटा देनी है, जितनी भी ये पॉट में एक्स्ट्रा अनवांटेड प्लांट्स निकल आते हैं उन्हें हटा देना है। और ये ग्राफ्टिंग एरिया होता है, इसके नीचे जो भी शूट निकलती है उन्हें हटा देना होता है। उसके बाद हमें इस तरह से गुड़ाई कर लेनी है पूरे पॉट में अच्छे से, चारों तरफ से इसकी अच्छे से गुड़ाई कर लेनी है करीब दो इंच तक। और बहुत ही ज़्यादा स्टेम के जो मेन स्टेम है उसके जस्ट पास नहीं करना है, पॉट के रिंग से करना है। इस तरह से चारों तरफ से गुड़ाई कर लेना है। और देखिए कितनी ही मस्त सॉइल है मेरे प्लांट पे, देखिए वेल ड्रेन। इसी तरह से हमें हमेशा सारे प्लांट्स की सॉइल बनानी चाहिए और रोज़ में तो स्पेशली हमें इस तरह की सॉइल बनानी चाहिए। अब फ्रेंड्स मैं ऊपर ऊपर की करीब दो तीन इंच तक की मिट्टी निकाल लूँगी, पहले सारी निकाल लूँगी। ये भी काफ़ी अच्छी मिट्टी है, हमें इसे फेंकना नहीं है, इसे हमें फिर से यूज़ करना है। और क्यों निकाल रही हूँ वो मैं आपको आगे बता रही हूँ। तो इस तरह से मिट्टी निकालने के बाद मैं थोड़ी और गुड़ाई कर दूँगी, क्योंकि नीचे की मिट्टी जमी हुई है, तो मैं इसे थोड़ा और गुड़ाई कर लूँगी फ्रेंड्स। और उसके बाद मैं जितनी भी मिट्टी है निकाल के उसे धूप में रख दूँगी, जो मैंने अभी निकाली है, ताकि वो फिर से यूज़ करने लायक हो जाए। और अगर उसमें किसी भी तरह का फंगस है, फंगस है तो नहीं मेरे सॉइल में, पर जो भी है तो वो थोड़ी फ्रेश हो जाएगी। और इसे भी मैं निकाल के और इस पॉट को मैं ऐसे ही छोड़ दूंगी। आज मैं इसमें कुछ भी डालने वाली नहीं हूँ, क्योंकि इस तरह से हमारे जो ये प्लांट पे नीचे रूट्स हैं उन्हें थोड़ी धूप लगेगी, हवा लगेगी, तो हमारा प्लांट फंगस फ्री हो जाएगा और आगे चल के ख़राब नहीं होगा। तो इसके बाद जो मैं नेक्स्ट वीडियो शेयर करूंगी उसमें मैं इसके फर्टिलाइज़र के बारे में पूरी डिटेल से बताऊंगी कि मैं इसमें क्या-क्या डालने वाली हूँ। तो वो बताऊंगी मैं आपको अगले वीडियो में।
तो।
उसके लिए आपको मेरे चैनल को लाइक और subscribe करना पड़ेगा। Okay friends.